नमश्कार एक कहानी यह भी यह पाठ मनुपंडारी जी की द्वारा लिखा गया है और यह आधुनिक युक्टी एक प्रसिद कथाकार है यानि कहानी लेखी का है इस पाठ में उन्होंने अपने जीवन की सभी घटनाओं का वर्नन किया है और वो एक छोटे से शहर में रहती थी आजादी की लड़ाई में भी उन्होंने अपना योगदान दिया था और उनके जीवन की कुछ महदपूर घटनाई इस पाठ में उन्होंने वर्नित की है उनका जन्म जो था भानपूरा गाउं में हुआ था भानपूरा मथ्य प्रदेश में है लेकिन उनका पचपन अजमेर में गुजरा अजमेर में वो ब्रह्मपूरी मोहले में रहती थी उनका वहाँ पर दो मंजिल का घर था नीचे की मंजिल जो थी उसमें परिवार रहता था और उपरी मंजिल में उनके पिताजी का सामराज्य था पहले उनका परिवार इंदोर में रहता था और उनके परिवार की समाज में अच्छी प्रतिष्था माने जाती थी जो बच्चे बढ़ने में कमजोर होते थे उन्हें वे लोग अपने घर पर ला करके पढ़ाया करते थे और इस तरह से जो बच्चे पढ़ते थे आज वो उचे पोस्ट पर लगे वे हैं उनके पिताजी जो थे वो कोमल सभाव के थे लेकिन उनमें थोड़ा एहम था एहम यानि खुज के प्रति एहम की भावना रखते थे उनको एक बार काफी बड़ा बिजनिस में लॉस हो गया था उसके बाद वो इंदोर छोड़ करके अजमेर आ गए अजमेर में उन्होंने एक डिक्ष्णरी भी तयार की थी उससे वो प्रसिद्ध हो गए थे लेकिन उनकी आर्थिक स्थिती जो थी वो कमजोर हो गई थी पैसे थोड़े कम हो गए थे एकोनोमिकली वो थोड़े कम पैसे वाले थे हाला कि लोग उन्हें काफी जानते थे लेकिन उन्होंने इस चीज़ का प्रभाव अपने बच्चों पर नहीं पढ़ने दिया और यही कारण था कि उनका सभाव थोड़ा क्रोधी हो गया था पैसे नहीं थे इसलिए क्रोध जल्दी आ जाता था और हमेशा उनकी मापर वो गुस्सा किया करते थे क्योंकि एकोनोमिकली थोड़ा कमी थी तो सारा गुस्सा मापर उतरता था बच्चों को कुछ भी कहा नहीं जाता था उन्होंने लोगों से काफी धोखा खाया था इसलिए उनका सभाव भी शक्की हो गया था और वो हर किसी को शक्की नजनों से देखने लगे थे लेखीका इस पार्ट में अपने पिताजी को याद करती है और कहती है कि उसके पिताजी के कितने गुण और अवगुण उसमें आये हैं आज वो यह बात करना चाहती है लेखीका के पिताजी जो थे उनको उनका काला रंग पसंद नहीं था लेखीका का और वहें दुगली पतली भी थी लेकिन पिताजी को गोरा रंग पसंद था और बड़ी बेहन जो थी वो गोरे रंगी थी इसलिए पिताजी उसे ज़्यादा प्यार करते थे ज़्यादा चाहते थे इसी कारण से लेखिका के मन में हीन भावना आ गई उसमें इतनी हीन भावना आ गई कि आज वो अपनी तारिख भी खुल कर नहीं सुन पाती है लेखिका की जो मा थी वो विप्रीत स्वभाव की थी और हर समय सेवा करने के लिए तयार रहती थी और उनके पिताजी की हर कमजोरी का गुस्सा उनकी मा पर निकलता था लेखिका पाँच बाई बेहनों में सबसे चोटी थी और उनकी जो सबसे बड़ी बेहन थी उनकी शादी हो चुकी थी जिसके वो याद करके आज भी वो कहते हैं कि उन्हें धुन्दला सा याद है घर के जो आंगन में वो खेलते थे तो उनके साथ उनकी बेहन सुशीला भी खेलती थी जो बच्चे खेल खेलते हैं वो सब खेला करते थे और लड़कों वाले खेल भी खेलते थे लेकिन घर के आंगन तक में ही रह करके खेल सकते थे इनके घर के लड़कों को कहीं भी आने जाने की छूट थी लेकिन लड़कियां जो थी वो केवल घर में खेलती थी उस समय जो परिवार थे घर थे वो सब एक दूसरे घरों के परिवारों का हिसा होते थे लेकिन लेकिका को फ्लैट की जिंदिगी जो है वो अच्छी नहीं लगती है और उनकी जो कहानी के जो भी पात्र हैं वो उस समय महले से लिए हुए हैं जानी जो महले में लोग होते थे उन पर ही वो कहानियां लिखती हैं उस महले के लोगों के कारण जो है उनके मन पर काफी गहरी छाप आई थी और यही कारण है कि वो कहानी भी लिखती है और पन्यास भी लिखती है तो उन्हीं को अपना केरेक्टर बना करके लिखती है उस समय समाज में लड़की की शादी के लिए 16 साल की आयू मानी जाती थी और मेट्रिक पास हो जाए बस इतना ही माना जाता था उनकी बेहन की शादी सन 1944 में हो गई थी और दोनों बड़े भाई पढ़ाई के लिए बाहर चले गए थी और सब जाने के बाद लेखी का को अपने व्यक्तिद्व का एहसास हुआ पिताजी जो थे वो कभी भी उन्हें घर का काम नहीं कहते थे करने के लिए और बस ये कहते थे कि उन्हें राजनीती का पूरा ग्यान होना चाहिए चारों तरफ उस समय आजादी की लहर चाही हुई थी और लेखी का भी उसी और अपने आपको ले जा रही थी दस्वी कक्षा तक तो उन्हें जो मिल जाता था वही पढ़ लेती थी लेकिन जब वो कॉलेज जाती है तो वहाँ उन पर जो मैम है उनकी शीला अगरवाल उन्हें काफी उन्हें प्रभावित किया और कुछ जो बुक्स थी उन्हें चुन करके दी उनके साथ उसकी बहस भी होती थी कि किस बुक में क्या है जो सीला अगरवल की संगती में वो रही तो उनका परिचे बाहर की दुनिया से भी हो गया पिताजी के साथ वो हमेशा राजनीतिक सभाओं में जाया करती थी लेकिन सक्रिय राजनीति में जब वो आई तो उनकी मैम नहीं उन्हें प्रेरिट किया था जब 46-47 का समय चल रहा था यानि जब आजादी का समय आने वाला था तो उस समय देश में बड़ी ऐसी लहर चल रही थी कि कोई भी चुपचाप घर में नहीं बैठ सकता था पिता जी जो थे वो काफी दक्यान उसी विचारों के थे और एक तरफ तो उन्हें राजनीति में भाग लेने के लिए प्रेरिट करते दूसरा घर से बाहर की राजनीति में भाग लेना उन्हें अच्छा भी नहीं लगता था यानि अब दोनों ही चीज़ें वो चाहते थे और यही वज़ा थी कि पिता और बेटी के विचारों में टक्राहट होने लगी पिता जी चाहते थे कि कोई ऐसा काम करें जिसे समाज में परतिष्ठा हो यानि आपका नाम हो और यही बात थी कि लेखिका को हमेशा उनके गुस्चे का पात्र बनना पढ़ता था पिता जी ह नाम और उन्होंने उन्हें बुलाया था कोलेज में बात करने के लिए उन्होंने प्रिंसिपल सर ने बताया कि इनका कोलेज में काफी दबदबा है मनु भंडारी जी का और सारा कोलेज उनके एक इशारे पर खाली हो जाता है वे तीन लड़किया है जिन्होंने कोलेज को चलाना मुश्किल कर रखा है पिता जी को यह सुनकर काफी गर्व हुआ कि उनके घर में एक ऐसा नेता है जो इस तरह से अपनी एक आवाज पर कोलेज को खाली करवा सकता है अब की बार पिता जी ने उनकी प्रशंसा की तारीफ की तो उन्हें काफी अजीब लगा उन्हें व विचार सुनकर उसके पिता जी के एक बार मित्र आये और उन्हें कुछ उल्टा सीधा उन्हें कहे दिया पिता जी को और वहवा सुनकर के पिता जी आगवूला हो गए और सारा दिन मा पर कुछ न कुछ बोलते रहे जब रात को घर आती है तो उसके पिता जी के पास उनके एक मित्र बैठे हैं जिनका नाम अंबालाल जी था और अंबालाल ने मनु को देखते ही उसकी तारीफ करना शुरू कर दिया और उनके पिताजी को कहां कि आपने मनु का भाशन सुनकर के अच्छा नहीं किया उसकी जब वो तारीफ कर रही थे तो अब पिताजी को बड़ी खुशी हुई और वो बड़े गर्व के भाव से उन्हें देखने लगे उस समय की बात करते हुए पुरानी बातों को याद करते हुए कहती हैं कि क्या वास्तों में उनका भाशन अच्छा था और उस समय के समाज में लड़की के द्वारा इस तरह से धुवांधार बोलना सब पर कैसे अपना प्रभाव छोड़ गया था लेखे का के पिताजी के भीतर जो थे कई परकार के विरोध थे वो कई बार एक ही बात को दो तरीके से करवाना चाहते थे मई 1947 में एक घटना होती है कि उनकी मैम जो थी शीला अगरवाल उन्हें कॉलेज से निकाल दिया गया और उन पर यह रोप लगाया गया कि वो लड़कियों में अनुशाशन हिंता फ्यला रही है इस प्रकार से यह उनके कॉलेज की एक घटना है लेकिन इसमें जीत लड़कियों की हुई और यह है एक उनके लिए खुशी लेकर के आया उस समय भारत 15 अगस्त 1947 को आजाद हुआ था और यह सभी के लिए एक बड़ी उपलब्धी थी इस प्रकार से लेकिका ने अपनी एक कहानी लिखी है एक कहानी यह है भी अगर आपको इस कहानी से समंदित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते थेंक यू फॉर वाचिंग